Hello everyone, welcome to my channel stenotubers. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो कई बच्चों ने मुझसे ये पूछा था कि कैसे Shorthand और कैसे अपने कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि रिटन सॉरी pre की तैयारी साथ में manage की जाए। तो मुझे पता है कि ये सवाल जो है बहुत सारे बच्चों के मन में होता है, क्योंकि होता क्या है देखिए कि जब आप रिटन की तैयारी कर रहे होते हैं तो आपको कहीं ना कहीं ये सोचना भी पड़ता है कि मैं Shorthand के लिए तैयारी करूँ या ना करूँ, या मैं उसे पूरी तरह से छोड़ दूँ, या मैं सिर्फ और सिर्फ रिटन पे फोकस करूँ, या फिर मैं Shorthand भी साथ में करूँ। ऐसे कई सारे जो सवाल हैं वो मन में आते हैं, ठीक है। तो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल मैं अपना दे सकती हूँ। अगर आपको मुझसे कुछ सीखने को मिले तो मैं बहुत ही ज़्यादा अपने आप को वो मानूंगी, अच्छा फील करूँगी, ठीक है। तो उम्मीद मेरी यही है कि जो भी मैं आपको बताऊँ वो आपको क्लियर हो। तो आज का मेरा जो मेन मोटो है वो ये है कि आपको ये बता सकूँ कि how to manage shorthand with pre, मतलब Shorthand को कैसे आप अपनी प्रिपरेशन के साथ साथ manage कर सकते हैं। तो चलते हैं। पहला है मेरा फॉर बिगिनर्स, वो बच्चे जो अभी-अभी जिन्होंने Shorthand सीखना शुरू किया है या फिर जिन्होंने शुरू किया था लॉकडाउन में, उनका स्टॉप हो गया है, पॉज हो गया है, वो नहीं सीख पा रहे हैं या वो ऑनलाइन सीख रहे हैं, या वो बच्चे जिन्होंने अभी अपनी बुक कंप्लीट नहीं की है। तो स्पेशली मैं उनके लिए पहले बात करना चाहूँगी। तो आपको करना क्या है, देखिए आपके ऊपर डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपको रिटन पे भी फोकस करना है पूरी तरीके से एंड आपको Shorthand भी सीखनी है, क्योंकि आपको ये डर होगा कि अगर मेरा क्वालिफाई हो गया टीयर फर्स्ट तो हो सकता है Shorthand में मैं रह जाऊं। तो देखिए आप कर क्या सकते हैं, मैं वो आपको बताती हूँ। पहला पॉइंट है मेरा गिव वन और टू आवर्स डेली। तो आप अपने एक या दो घंटे डेली दे सकते हैं। देखिए अभी एसएससी ने बताया है कि वो सितंबर में पेपर ले सकता है, that means कि अगर वो नोटिफिकेशन निकालना चाहेगा तो जुलाई में निकाल सकता है, ठीक है। तो अगर वो निकालता है तब आपके लिए थोड़ी सी दिक्कत बढ़ सकती है, बट अगर वो जुलाई में नहीं निकालता है थोड़ी सी आपके लिए दिक्कत कम हो सकती है। तो दिक्कत इसलिए होती है आपके लिए क्योंकि अभी आपने शुरू ही अपना बेसिक क्लियर नहीं किया है एंड आपको सारी, जैसे एक चीज़ होता है कि जिन जिस बच्चे का Shorthand प्रिपेयर रहता है तो उसको सिर्फ और सिर्फ अपने टीयर फर्स्ट पे फोकस करना होता है, ठीक है। आपके साथ ये प्रॉब्लम रहती है कि आपको दोनों चीज़ manage करनी एंड आपको करनी भी पड़ेगी, ठीक है। आपके लिए मैं ये नहीं कह सकती कि आप एक चीज़ बिल्कुल भी मत देखिए एंड दूसरी चीज़ पे बिल्कुल फोकस करिए, नहीं, आपको डेली एक या दो घंटा देना ही पड़ेगा और अगर आप दे सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप उतनी ही जल्दी Shorthand सीखेंगे। नेक्स्ट है मेरा point, keep doing your preparation for pre. आप ये तो प्रैक्टिस करते रहिए लेकिन अपनी pre की तैयारी भी साथ-साथ करते रहिए।
क्योंकि देखिए टाइम आपको डिवाइडेड नहीं मिलेगा कि ये टाइम आपको Shorthand या तो आपने पहले सीख ली होती, लेकिन अब आपको सीखना भी है एंड Pre भी साथ में करना है, तो दोनों को बैलेंस करके चलिए, ठीक है। If you are unable to focus on shorthand and pre simultaneously, just quit shorthand and focus on your studies. तीसरी, तीसरा पॉइंट मेरा ये है कि अगर आपको लगता है कि Shorthand में ज़्यादा टाइम जा रहा है, क्योंकि उसमें एक्सरसाइज होती हैं, प्रैक्टिस भी अच्छी खासी करनी पड़ती है एंड याद भी करना पड़ता है, तो इस, इस वजह से उसमें तीन या चार घंटे चले जाते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप उसकी वजह से अपनी पढ़ाई पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं या आप रिटर्न में कहीं ना कहीं कोई गलती कर रहे हैं, तो अगर आप मेरी एडवाइस मानेंगे, अगर आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है, तो आप Shorthand क्विट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए अगर आपका रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होगा तो आप Shorthand लेकर कुछ भी उखाड़ नहीं सकते, ठीक है। होता क्या है, जब Shorthand, जब आप सॉरी जब आप टीयर फर्स्ट देते हैं, ठीक है, जैसे अट्ठारह में क्या हुआ था कि फरवरी में हुआ था, ठीक है, टीयर हो गया था फर्स्ट एंड उसकी जो आंसर की आई थी वो मार्च में आई थी एंड अप्रैल में उस, उसका रिजल्ट आ गया था, ठीक है, अप्रॉक्स फिफ्टीन अप्रैल को, ठीक है। तो अप्रैल के बाद क्या हुआ था कि अप्रॉक्स सिक्स सेवन मंथ्स बचे थे स्किल टेस्ट के लिए। तो I think कि जिस बच्चे को नहीं भी आती होगी तो उसके लिए भी सिक्स मंथ्स इनफ है, क्योंकि एट्टी की स्पीड लाना कोई बहुत वो नहीं है कि मैंने देखा है कई बच्चे बोलते हैं एक दो साल लग जाते हैं, बट मतलब साल एक दो साल की बात मत करिए, ठीक है। मानती हूँ कि छः महीने आपको लग सकते हैं, आठ महीने लग जाएँगे, लेकिन एक दो साल ये उन बच्चों के लिए अवेलेबल है या उन बच्चों पे अप्लाई होता है जो बच्चे इसको इसमें कंसिस्टेंसी के साथ इसको नहीं फॉलो करते हैं एंड उसमें बीच बीच में गैप देते हैं, ठीक है। तो उनकी सब बातें ना सुनते हुए सिर्फ अपने पे भरोसा रखिए, कॉन्फिडेंट रहिए, ठीक है। Once you will qualify CBT, you would have enough time to pre- practice stenography. एक बार आपका CBT qualify हो गया, उसके बाद आपके पास इनफ टाइम रहेगा अपनी स्टेनोग्राफी को प्रैक्टिस करने के लिए। तो ये कुछ मेरे पॉइंट्स थे बिगिनर्स के लिए, जो बच्चे अभी सीखना शुरू, शुरू किया है उन्होंने, जिनको, जिनको अभी बेसिक भी क्लियर नहीं है, जिनकी बुक भी कंप्लीट नहीं हुई, ये उनके लिए ये आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट उन बच्चों के लिए है जिनकी स्पीड 50 डब्ल्यू पी एम या 60 डब्ल्यू पी एम या 55 इनके मिड में भी लाई करती है या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है, तो उनके लिए मेरी ये एडवाइस है कि आप राइट टू डिक्टेशंस डेली। आप अपनी Pre की जो तैयारी है उसके साथ साथ में दो डिक्टेशन डेली लिखिए। देखिए ये स्पीड अगर आप इस तक पहुँचे हैं that means कि आपका बेसिक क्लियर हो चुका है एंड तभी आप डिक्टेशंस लिख पा रहे हैं। आपको करना क्या है, दो डिक्टेशन डेली लिखने हैं, उनको रोज़ पढ़िए, डेली पढ़िए ज़रूर, ठीक है। इससे होगा क्या कि आप जो अपनी Shorthand आपने सीखी है वो आप भूलेंगे नहीं।
उन दोनों में से पढ़िए, लेकिन दोनों में से टाइप एक करिए, ठीक है। इससे आपकी, आपको क्या होगा कि टाइपिंग भी दोबारा नहीं करनी पड़ेगी एंड आपका टाइपिंग भी कवर होगा, आपका Shorthand का मैटर भी कवर होगा उसमें। Write only to revise shorthand and to maintain your speed. अभी आपको करना क्या है कि सिर्फ आपको इसलिए डिक्टेशन लिखना है कि आपकी Shorthand रिवाइज हो सके एंड आपकी स्पीड जो पहले थी वो मेंटेन रह सके, ठीक है। अभी आपको स्पीड बढ़ाने पे ध्यान नहीं देना है। नेक्स्ट है focus more on your pre. तो, अ, मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर आप इतना फॉलो कर पा रहे हैं तो करिए एंड साथ में अपनी pre की प्रिपरेशन भी ध्यान में रखिए, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए जिनकी स्पीड 50, 55, 60 या इस अराउंड लाई करती है। नेक्स्ट है मेरा जिन बच्चों की स्पीड 60 डब्ल्यू पी एम अबव की है, ठीक है। If you wish you can write one dictation, read it and type it. अगर आपकी मर्ज़ी है, अगर आप चाहते हैं तो आप एक डिक्टेशन डेली लिख के आप उसको रीड कर सकते हैं एंड उसको टाइप भी कर सकते हैं कंप्यूटर पे। इससे क्या होगा कि इससे आप भी Shorthand को भूलेंगे नहीं एंड अपनी, अपनी जो रीडिंग, अ, हैबिट है उसको भी आप कंटिन्यू रखेंगे एंड टाइपिंग प्रैक्टिस भी आपकी होती रहेगी। If not it's okay, अगर आप नहीं करना चाहते इतना भी तो ठीक है, म-, मुझे भी प्रॉब्लम होती थी, मैंने भी छोड़ दिया था। नेक्स्ट है at least you are at this average speed. At least आप ये सोच सकते हैं कि आप और बच्चों से थोड़ा बेहतर है कि आपको, आ, Shorthand का बेसिक क्लियर है, आपकी स्पीड 60 अबव है एंड देखिए ग्रेड डी में 80 डब्ल्यू पी एम मांगते हैं एंड ग्रेड सी में 100 डब्ल्यू पी एम मांगते हैं। तो एटलीस्ट आप ये सोच सकते हैं कि आप और बच्चों से थोड़ा तो ऊपर हैं ही, 60, अ, स्पीड आपने गेन करी है। नेक्स्ट है after your C B T you will have enough time for the skill test. तो don't worry, C B T जब हो जाएगा आपका रिजल्ट आ जाएगा, आपकी आंसर की जब आ, आ जाती है तो आपको ये क्लियर हो जाता है कि आपको स्किल टेस्ट देना है या नहीं देना है, ठीक है। उसके बाद से आप तुरंत तैयारी कर सकते हैं, इसीलिए स्किल टेस्ट तक का बहुत टाइम मिलता है। Don't worry and don't panic please. Next है मेरी स्ट्रैटेजी क्या आ रही है, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। देखिए हुआ क्या था कि, अ, मुझे, अ, स्किल देना था अपने, अ, फर्स्ट अटैम्प्ट का 2017 का, तो मुझ-, मेरी स्पीड इतनी अप्रॉक्स पहुंच गई थी 75 टू 80 डब्ल्यू पी एम, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया कि सितंबर में स्किल टेस्ट ये हुआ था, उसके बाद मैंने पूरा बंद कर दिया, Shorthand से मेरा कोई भी वास्ता नहीं रह गया। Stop taking dictations before my C B T. मेरा सी बी टी हुआ था फरवरी में, तो मुझे, मुझे ये था कि मुझे इस बार रिटर्न क्वालिफाई करना है, तो मैंने Shorthand को किनारे रख दिया था, ठीक है। तो आप काउंट कर सकते हैं from September, October, November, December, January, February, approx 5 months मैंने टच भी नहीं की Shorthand. एंड उसके बाद भी मार्च में आंसर की आई थी, तो 6 months totally started again after 6 months. मैंने पूरा 6 मंथ्स का गैप दिया था। Regain my speed after 1 month of practice. एक महीने लगे मुझे प्रैक्टिस करते हुए, उसके बाद धीरे-धीरे मेरी स्पीड वापस अपने ट्रैक पर आ गई थी। फिर नेक्स्ट है single focus on preparation of tier first. मेरा मानना है कि अगर आप, अगर आपको बेसिक आती है Shorthand की एंड अगर आप, अ, sixty approx, fifty approx, seventy approx लिख ले रहे हैं तो आपको स्किल टेस्ट की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आपको सिंगल फोकस करना है। आपके जब एक बार मार्क्स इतने आ जाते हैं तो आप स्किल टेस्ट टेस्ट तो आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं मेहनत करके। नहीं, क्योंकि देखिए no dictations, no typing, no shorthand. उन छः महीनों में मेरे लिए सिर्फ मेरा सिलेबस था और कुछ नहीं। मेरे पास कोई डिक्टेशन मैं लिखती नहीं थी, मैंने टाइपिंग नहीं की, मैंने शॉर्ट हैंड भी नहीं, मेरा कोई लेना देना ही नहीं था। उसके बावजूद मैंने उसके बाद मुझे छः महीने का टाइम मिला था, उसमें मैंने प्रैक्टिस की जितना मुझसे हो सका and I cleared skill test of grade C and D both. तो ये नहीं आप कह सकते कि आप बिल्कुल भी एक, मैं देखिए मैं झूठ नहीं बोल रही, मैंने बिल्कुल भी टच नहीं किया था, कोई डिक्टेशन नहीं, कोई टाइपिंग नहीं, मैं सब कुछ भूल चुकी थी, लेकिन मैंने एक महीने में उसको कवर कर लिया। तो ये आपके ऊपर भी है, आपकी कैपेसिटी, आपकी, आपका कैलिबर डिसाइड करता है कि आप कितनी जल्दी वो चीज़ कैच कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अब आप ये क्वेश्चन आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा, अगर शॉर्ट हैंड क्विट कर दें तो क्या चार पाँच मंथ्स बाद कुछ याद रह जाएगा? बिल्कुल, ये क्वेश्चन हर बच्चे के मन में आता है, ठीक है। तो मेरा आंसर इसके लिए होगा डेफिनेटली नॉट, ठीक है। चार पाँच महीने बाद आपको याद तो नहीं रहेगा, पता है मुझे, बट थोड़ा तो याद रहेगा ही। देखिए आपने कभी ज़िंदगी में ए बी सी डी पढ़ी होगी तो ऐसा तो नहीं कि अभी वो भूल गए हैं, ठीक है। तो इसका मतलब आप जो भी कुछ पढ़ते हैं वो कहीं ना कहीं आपके मन में रहता है, अगर आपने सीरियसली पढ़ा है तो। अगर आपने ए बी सी डी सीख ली शॉर्ट हैंड की तो फिर बस आपको स्पीड लानी होगी। अगर आपने शॉर्ट हैंड का बेसिक क्लियर कर लिया है तो आपको बस अपनी स्पीड पे फोकस करना रहता है उसके बाद, उसके अलावा कुछ भी नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है, अब आप क्वेश्चन करेंगे व्हाट अबाउट स्किल टेस्ट, ऐसा तो नहीं होगा विल क्वालिफाई और नॉट. तो इसकी गारंटी मैं दे सकती हूँ कि अगर आप अपने रिटर्न एग्ज़ाम के बाद सही से डेली पाँच छः सात घंटे जो भी आप दे सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सिंगल फोकस स्किल टेस्ट पे अपनी डिक्टेशंस पर, तो आप ग्रेड सी और डी दोनों क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी टेंशन मत लीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अगर मेरा टीयर फर्स्ट क्वालिफाई हो गया एंड स्किल टेस्ट क्वालिफाई ना हो पाया तो, ये भी क्वेश्चन बहुत बार आता है, मेरे भी मन में बहुत आता था, मुझे किसी ने बताया नहीं, तो मैंने खुद से यही अपनी स्ट्रैटेजी बनाई थी जो मुझे सही लगी। तो अगर आपका टीयर फर्स्ट क्वालिफाई हो गया, आपके मार्क्स बहुत अच्छे आ गए, तब तो आपके ऊपर और ज़्यादा प्रेशर होता है कि आपको स्किल टेस्ट क्वालिफाई करना ही है एंड आप उसके लिए डबल ट्रिपल जो भी मेहनत लगती है आप करने को तैयार होते हैं, ठीक है। तो मेरा आंसर ये है कि रिलैक्स, ऐसा कुछ नहीं होगा, be confident, be positive, give your best. If you have the calibre to crack tier first, you are definitely gonna qualify skill test. तो मेरा कहना बस इतना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप टीयर फर्स्ट पे फोकस करेंगे तो आपका स्किल क्वालिफाई नहीं होगा, नो। अगर आप ये सोचिए, अगर आप टीयर फर्स्ट अच्छे नंबर से क्वालिफाई कर सकते हैं तो आप डेफिनेटली स्किल टेस्ट भी क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस, इस चीज़ के बारे में टेंशन ना लेते हुए बिल्कुल अपने टीयर फर्स्ट पे फोकस करिए, अपने सीबीटी पे। तो देखिए जितना भी हो सके आप उतने नंबर लाने की कोशिश करें, क्योंकि कंपटीशन लेवल बहुत बढ़ गया है एंड अब तो अप्रॉक्स 170 से अबव 180 से अबव भी नंबर आते हैं। नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस भी है, तो जितना हो सके आपसे अपनी जी जान लगा दीजिए एंड टीयर फर्स्ट में नंबर आप एक बार ले आएंगे तो आपको स्किल टेस्ट के लिए टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये था मेरा आज का वीडियो आपको ये समझाने के लिए कि कैसे आप अपनी शॉर्ट हैंड एंड अपनी pre की प्रिपरेशन को बैलेंस कर सकते हैं। तो I hope कि आपको इतना क्लियर हो गया होगा कि मैंने उन बच्चों को भी बताया है जिन्होंने भी बेसिक नहीं क्लियर की, उन बच्चों को भी बताया है जिनकी स्पीड 50 टू 60 है, उनको भी बताया है जिनकी अबव 60 है, एंड जो 100 पे लिख रहे हैं, जो 110 पे लिखते हैं, जो 90 पे, तो उनको तो टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो thanks for watching, subscribe to my channel stenotubers, all the best for your exam.